हिमाचल प्रदेश के शिमला में मस्जिद में अवैद निर्मान की विरोध के बाद अब मंडी में भी हिंदू संगटनों का जोरदार प्रदर्शन जारी है मंडी में जेल रोड पर बनी मस्जिद में अवैद निर्मान सो गिरानी की मांग को लेकर प्रदर्शन हो रहा है काफी तेज हो गई पांच मंजिला इसे बना दिया गया और अभी लगातार यही मांग की जा रही है कि इसको तोड़ दिया जाए हाला कि मुस्लिम जितने भी मुस्लिम संगचन है उनकी तरफ से कहना है कि जो अवैद लग रहा है वो मंजिल हम तोड़ देंगे लेकिन आदेव शाजाय हमें उसके बाद हम यह करेंगे उसके पहले ही विरोध पुदर्शक हिमाचल में एक बाद फिर से देखने को मिल रहा है यह देखे उस चीज़ को देखते हुए पुलिस में परयाप्त अर्रेंजमेंट्स जो है वो यहां पर किये ही हमारा में एम है कि उन्हें लॉइन ओर मेंटेन रखना है किसी बतला कि कोई वालेशन लिए उन्हें देनी है कितने फोर्स और डिप्लाई की गई है मंडी शहर में या सराउंटिंग में और कहां कहां पर आपके तरफ से जोग नाके बंदी की गई है मंडी शहर में करीब 300 के करीब जो है आपको दिखा रही है मंडी टाउन के जो एंट्रेंस पॉइंट से उसमें नाकास लगाए है और रूटीन शेकिन तो अवैद निर्मान हटाने की मांग चल रही है और तस्वीर आपको दिखा रही है यह तस्वीर आप देखिए जहाँ वाटर कैनन का इस्तमाल किया जा रहा है ताकि प्रदर्शन को खत्म कर दिया जाए यहां से लोग चले जाए संजॉली के बाद मंडी में विरोध प्रदर्शन हो रहा है हिमाचल के संजॉली में आपने इससे पहले तस्वीरे देखी थी जब प्रदर्शन हो रहा था और अब आप मंडी की भी तस्वीर देख रहे हैं, मंडी में देखिया आक्रोश कितना जादा, यहाँ पर देखा जा सकता है लोगों का गुस्सा, और अभी भी ये गुस्सा जो है वो शान्त नहीं हुआ है, संजॉली के बाद अब मंडी में जो है गुस्सा दिखाई दे रह है, प्रदर्शन करते नजर आ रही है, मंडी में भी अब यही हाल, हिमाचल के मस्जिद के अवैद निर्मान पर बवाल लगतार जारी है, शिमला के बाद अब मंडी में मस्जिद के अवैद निर्मान पर बवाल हो रहा है, हिंदु संगठन ने अवैद मस्जिद की तरफ जाने की कोशिश की है पुलिस ने रोका तो बैरिगेडिंग पर चड़ गए तोड़ने लगे इसके बाद पुलिस ने वाटर कैनन से पानी की बॉच्छार की है उन्हें रोकने की कोशिश की है और अभी भी ये कोशिश लगतार चल रही है ये देखे तस्वीर जो हम आपको दिखा रहे हैं एक तो आप देखेंगे ये जो ऊपर से नजारा आप देखें कैसा दिखाई दे रहा है यहां पर सुखु साब आज आपने ओल पार्टी मीटिंग बुलाई थी संजॉली मस्जिद के मुद्दे को लेकर ने ये गलत है कि मस्जिद को लेकर बुलाईगी तो ये परदेश में कोई भी हम अपने सभार्द को ना बिंगने दे और परदेश परदेश के प्रेटिकों को हम ये बात कहें कि आप हमाचल परदेश आईए क्योंकि जिस तरह मीडिया में दिखाया जा रहा था वो एक स्थान पर परदेशन हो रहा था चोटी सी गली थी उसम में नारे लगाना भी एक अधिकार है तो ये जो मिटिंग थी इसमें हमने अन्रोद किया कि जो चबी हमाचल परदेश की गई है उस चबी को नुक्सान ना पहुंचे और उसके साफ से हमारे यहां सोहार्द का जो वाता बना रहे और प्रेटिकों से अन्रोद किया जाए कि और इस क्लैश के बाद ही आपके मंतरी अनुरुट सिंग ने भी एक प्रेस कॉंफरेंस ने ये कोई दिक्कत नहीं है जो हमारे मनिस्टर ने बियान दिया उनकी विधान सवा शेतर में ये गटना गटी तो उनकी विधान सवा शेतर में वो जो लोकल आदमी था उसके साथ जो बहार से लोग आए वे तो उनके साथ घटना गटी फिर उस समुधाय की लड़ाई में तो उस चीज से वो थोड़े से विधान सवा शेतर को ध्यान में रखकर उन्होंने ब्यान दिया होगा लेकिन उनका अपना व्यक्तिकत भियान नहीं है कल उन्होंने ने सीद्या का है और मैं कहना चाता हूं कि घटना नहीं है यह इसमें जो भी बात हुई है वो स्टीट बेंडर्स को लेकर है दो दुकानों का जड़ा है जो दुकान वहां चलाते थे वो भार के लोग थे उन्होंने लोकल आदमी को आकर पीटा जिसके कानिये बात भाली है सही माइने में सत्या यह है लेकिन कई बार क्या है कि social media के जमाने में बात को बढ़ा चड़ा कर गिया जाता है जो हमाचल की शांती के लिए ठीक नहीं था ऐसा प्रस्तुत किया गया कि हमाचल में पता नहीं क्या होने वाला और इतने media channelوں ने ऐसे प्रस्तुत किया मैं तो इस तिती से निक प्रदर्शन कारी भी जो है वो भी जानते कि हम कानून के दैरे में हैं हमने अपना प्रदर्शन सरकार के सामने रख दिया है अब उनका दाइतव है और यह जो हमारे यह जानते हैं इसलिए इस परकार की बात करना बड़ी बात कई मैं तो ऐसे जून रहा था कि अब यह होगा अब वह जो एंकर बैठे हो तो उनको ऐसी बाते हैं यहां की विस्तिति को देखना जाए एक जगा है जहां गलियां है रोड नहरों वहां ऐसा है तो ऐसी कोई बात पूले कुछ शांती प्रिय प्रदेश है और मैं आपसे भी चाहूंगा कि प्रदेश हमारा बड़ा सोहार्थ पूर्न है प्रदेश में सभी धरम चाहे सिख है इसाई है मुस्लिम है सब को प्यार से रहने की जाजत है छोटी बात को रानितिक रोटियां सेखने के लिए